Hello and welcome to the extra class English आज हम करने वाले हैं आपका chapter My Childhood अब इस chapter का नाम है My Childhood तो यहाँ पे किसके Childhood की बात हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम के Childhood की और यह जो story हम पढ़ने जा रहे हैं यह उन्ही की autobiography यानि की उन्ही की book जो उन्होंने खुद लिकी थी अपनी life पे that is Wings of Fire उसी में से एक chapter है तो जैसे की name suggest कर रहा है My Childhood यह जो chapter है यही बतायागा हमें कि किस तरीके से उनकी जो upbringing थी वो करी गई थी उनके parents कैसे थे and क्या क्या चीज़े उन्होंने अपने बच्पन में सीखी यह सारी की सारी चीज़े हम पढ़ने वाले हैं in this chapter of My Childhood So start करते हैं वो बताना कि वो एक middle class Tamil family से belong करते थे and कहाँ पे from Rameshwaran जिसे अब हम क्या बोलते हैं Madras तो वो बताते हैं कि वो लोग इतने कोई अमीर नहीं थे इतने भी जादा आप कह सकते हैं well off नहीं थे लेकिन जो उनके parents थे उन्होंने पूरी कोशिश करी थी उनको जितनी भी necessities of life हैं वो provide करने की अब Dr. A.P.J. Abdul Kalam की family members का नाम जानना काफी जादा important है specifically उनके father का और उनके mother का so मैं आपके लिए वो लिखने वाली हूँ so उनके father का नाम था Jainul Abdin and उनकी mother का नाम था Aashya Amma तो वो बताते हैं कि उनके जो father है although इतने educated नहीं थे लेकिन फिर भी उनको अपनी life की experiences ने बहुत कुछ सिखाया and इसलिए वो अपने father की बहुत ही जादा respect करते थे and वो बताते हैं जो उनकी mother है वो एक ideal support थी उनकी father के लिए in fact उनके जो father थे उनने एक helpmate नजर आती थी in his wife तो ये बताते हैं वो कि बहुत सारे बच्चों में से वो अपने family में एक बच्चे थे and जो उनका घर था वो एक ancestral home था मतलब कि हो सकता है उनके grandfather या maternal grandfather या फिर paternal grandfather का घर हो तो और वो बताते हैं कि ये पका house था वो कहते हैं limestone and brick से बना हुआ था हमें पता है कच्चा house थोते हैं and पका house थोते हैं तो हमें यही बताते हैं वो फिर वो बताते हैं कि मेरी जो mother थी उनका nature बहुत ही अच्छा था वो बहुत ही जादा kind थी and जहां तक कि मुझे याद है मुझे इतनी बात तो पका पता है कि मेरी जो mother थी बहुत सारे लोगों को feed करती थी in fact जब हम खाने बैठते थे तो हमारे family members कम होते थे लेकिन बाहर के लोग जादा होते थे और ये compassion ये kindness मुझे अपनी mother से सीखने को मिली है लेकिन फिर भी जो उनके father थे उन्होंने हमेशा एक ही चीज सिखाई थी अपने बच्चों को और वो क्या थी kindness and hard work फिर वो हमें बताते हैं कि किस तरीके से उनकी जो family थी उनके लिए एक proper support थी चाहे आप कह सकते हैं वो materialistic चीज़ों में चाहे आप कह सकते हैं वो emotionally सो दोनों तरश से ही उनकी family ने उन्हें काफी जादा support किया अब वो हमें बताते हैं कि जब second world war broke out मतलब इन 1939 में जब second world war शुरू हुआ उस time पे उन्हें एक चीज़ समझ नहीं आई और वो ये थी कि अचानक से market made tamarin या आप कह सकते हैं इमली उसकी जो demand थी वो इतनी क्यों बढ़ दे in any case वो कहते हैं वो क्या करते थे वो धेर सारे tamarin streets जो थे वो एकठे करते थे and then जाके उसको mosque street जहां वो रहते थे वहाँ पे जो shop थी उसको sell करते थे and उसके बदले में उन्हें एक अना या एक आना जो है वो मिल जाता था ठीक है so ये बताते हैं वो हमें then वो बताते हैं जो उनके brother-in-law थे जिनका नाम था जलावलुद्दीन so वो उन्हें काफी सारी stories सुनाते थे second world war के बारे में कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है and later उन्ही stories को ये कहां पढ़ते थे एक newspapers में जिसका नाम था दीना मानी तो उस newspaper में इन सारी news को जब ये पढ़ते थे तो उन्हेंने काफी अच्छा लगता था कि उनके brother-in-law ने उन्हें ये सारी चीज़े बताएं अब वो बताते हैं कि क्योंकि ये south में था इसलिए उस time पे although Britishers हमें rule तो कर रहे थे लेकिन इस war का जो impact था हम पे इतना जादा नहीं पढ़ा था हम south of the country में रहते थे इसलिए हम पे इसका इतना जादा impact नहीं पढ़ा था लेकिन धीरे धीरे ये भी देखने को मिला हमें कि उसका impact हम पे पढ़ा अब कैसे? वो कहते हैं इंडिया को basically allied forces के साथ join करना था और इसलिए हम देखते हैं जो train आती थी रमेश परम station पे रुकती थी जिस पे newspapers आते थे वो जो train है अब हमारी station पे रुकना बंद कर चुकी थी तो अब क्या होता था? जो उनके कजन थे जिसका नाम था समशुदीन तो वो कहते हैं ये ही basically newspapers पहले collect करते थे और distribute करते थे तो अब इन्हें क्या करना पड़ता था? कि train रुकती तो नहीं थी तो इन्हें चलती train से ही जो newspapers थे वो लेने पड़ते थे तो इसके लिए उनको help चाहिए थी किसी की और वो help किसकी लिए थे? ये help उन्हें ली थी डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम की तो ये अपनी cousin की help करते थे और उसके बदले में उनको ये pay करते थे और ये बात बूलते हैं APJ अब्दुल कलाम चाहे आज मैं कितना ही बड़ा क्यों ना हो गया लेकिन वो जो मेरी पहली कमाई थी उसकी कीमत, उसकी value आज तक मुझे पता है अज तक मैं अपने आपे काफी proud फिल करता हूँ कि मैंने वो पैसे खुद कमाई थे अब यहाँ पी वो बताते हैं कि हर बच्चा अपनी family से कोई ना कोई चीज़ को definitely inherit करता है अपने parents से तो वो क्या बताते हैं कि अपने father से उन्होंने traits inherit करी वो थी honesty की और honesty के साथ साथ self discipline जो था वो उन्होंने अपने father से receive किया वहीं दूसरी तरफ वो बताते हैं कि अपनी mother से उन्होंने concentrates inherit करी अपनी mother से वो कहते हैं उन्होंने एक तरीके से kindness and compassion ये दो चोचीज़े हैं ये अपनी mother से उन्होंने inherit करी अब यहाँ पे हम shift होते हैं उनके childhood में उस time पे जब वो school जाते थे तो यहाँ पे अब अपने तीन दोस्तों के वो नाम बताते हैं and बताते हैं कि अब वो क्या करते हैं तो देखते हैं उनके दोस्तों के नाम क्या है Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम के तीन बहुत ही अच्छे दोस्ते जिनका नाम था रामनदर सास्त्री, अरविंदन and सिवा प्रकासन तो वो बताते हैं यह तीनों ही जो मेरे दोस्त हैं यह हिंदू और्थोड़क्स फैमिली से बिलॉंग करते थे and A.P.J. अब्दुलकलाम हमें पता है कि he was a muslim तो उनके बीच में कभी भी religion को लेकर कोई clashes नहीं होते थे in fact वो बताते हैं कि यह जो उनके दोस्त हैं यह high priest जो थे उस टाइम के टेंपल के जिनका नाम था लक्षमना शास्त्री उनके यह son थे and later on इन्होंने अपने father का जो profession है उसी को take over कर लिया था अरुविंदिन के बारे में वो बताते हैं कि उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया था basically वो एक तरीके से arrange करवाते थे travel उन लोगों के लिए जो pilgrimage पे जाते थे या आपके सकते religious यात्राओं पे जाया करते थे और थर्ड वो बताते हैं सिवा प्रकासिंग के बारे में कि उन्होंने Southern Railways के साथ catering का जो काम था वो शुरू कर दिया था तो वो बताते हैं कि ये जो तीन दोस्त थे ये काफी जादा close थे एक साथ थे अब वो बताते हैं जब annual ceremony होती थी किस चीज की? स्री रामसीता कल्यानम सेरेमनी तो जब ये सेरेमनी हुआ करती थी तो जो उनकी family थी उसका क्या काम था? वो boats प्रवाइड करती थी with a special platform और वो platform किस चीज के लिए? क्योंकि जो idols होते थे जो आप कह सकते हैं कि जो उनका बचपन था ऐसा नहीं है कि जो उनका बचपन था सिर्फ वो Muslim stories या आप कह सकते हैं उनके religion की जो stories है वो सुनके बड़े हुए थे In fact, जो उनके grandparents थे या grandmother थी वो उनको सुनाती थी stories of Ramayna also and prophet also तो इस तरीके से वो बचपन से ही दोनों religions को साथ मिलेकर बड़े हुए है Then वो बताते हैं एक दिन एक बहुत ही अजीब incident हुआ वो 5th class में थे और अपने दोस्त के साथ जो कि Ramana अधा है उसके साथ वो front row में बैठे हुए थे अब उस दिन class में एक new teacher आए and ये बताते हैं कि मैं और मेरा दोस्त जो दोस्त था वो हिंदू था तो वो एक sacred thread बहनता था जिसे हम जने यूबी कहते हैं तो ये कहते हैं जब वो teacher मेरी class में आया तो उसने हम दोनों को एक साथ बैठे हुए देखा and उससे ये बात digest नहीं हुई कि दो different religion की जो बच्चे हैं वो एक साथ कैसे बैठे हैं तो उसने एकदम से उन्हें किसे अब्दुलकलाम को उठाया and कहा तुम पीछे जाके बैठ जाओ according to the social ranking इस तरीके की जो social ranking थी वो थी तो जब वो अपनी seat से उठके पीछे जाते हैं तो अपने दोस्त की तरफ देखते हैं that he is still crying तो दोनों को ही बहुत बुरा लगता है कि जो उनका teacher है वो इस तरीके से differentiate करवा रहा है between the religion अब डॉक्टर एपीछे अब्दुलकलाम और उनके दोस्त को इतना बुरा लगा कि उन्होंने अपने घर पे जाके अपने अपने parents को बता दिया तो जब उन्होंने अपने father को बताया तो उनके father ने इस teacher को बुलाया और कहा देखो तुम बच्चों के बीच में ये जो religious differences हैं इनको create नहीं कर सकते ये classroom में आते हैं एक साथ बैठके पढ़ते हैं वहाँ पे कौन सी social ranking और वहाँ पे सारी इस सब चीज़े क्यों तुम बच्चों के mind को ऐसे pollute नहीं कर सकते या तो तो तुम इस बच्चे से माफी मागनी पड़ेगी या तो तुम इस island को जिस पर आपके सकते जगा जहां ही रहते थे इसको छोड़ दो या तो इससे माफी मागो तो उनकी डांट का असर इतना हुआ उस teacher पे कि वो finally change होने लगा उसने accept करी कि उसकी एक गलती थी और इनोंने या इनके जो father थे उन्होंने उसको बिलकुल change कर दिया अब वो इस तरीके की social thinking के साथ नहीं चल रहे थे तो यहीं बताते है पीज़ अब्दुल कलाम कि बचपन से ही हमारे बीच में ही जो religion था कभी भी नहीं आया चाहे मैं Muslim क्यों ना हूँ चाहे वो Hindu क्यों ना हूँ लेकिन हम थे काफी close friends और जो हमारा area था जहां हम रहते थे वहां की लोगों को बिलकुल भी नहीं पसंद आता था कि अगर ऐसी कोई segregation हो community की on the basis of religion तो यही बात है यह चोटा सा जो incident है वो हमें बताते है अब वो अपने science teacher के बार में बताते है जिनका नाम है Siva Subramaniam Ayer तो उनके बार में वो बताते हैं कि वो उनके साथ जब बैठा करते थे तो उनको एक ही बात कहते थे वो कहते थे कलाम मैं चाहता हूँ तुम इतने ज़ादा develop करो जितनी आज कली जो educated cities हैं वहां के लोग developed है जब तुम इस तरीके से develop करोगे यह जितने भी differences हैं वो definitely पीछे रह जाएंगे वो बताते हैं कि जो उनके science teacher है वो belong करते थे एक भ्रामिन ओर्टडोक्स फैमिली को और उनकी जो wife थी वो भी काफी जादा conservative तरह के की thinking की थी और वो कहते हैं लेकिन उनकी जो science teacher थे वो ऐसे नहीं थे वो एक rebel types थे वो इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचते थे और इसे लिए एक दिन उन्होंने उन्हें खाने पे invite किया और जब उन्हें invite करते हैं तो जो उनकी wife है वो काफी जादा disturb हो जाती है इस fact से कि वो एक muslim लड़के को अपने घर में अपने kitchen में बैठके खाना कैसे सर्फ करें या खाना कैसे खिलाएं तो वो उन्हें खाना सर्फ नहीं करती तो वो कहते हैं जो उनकी science teacher थे उन्होंने अपनी wife पे गुसा नहीं किया ना ही कुछ कहा in fact उन्होंने अपने हाथों से जो खाना था वो अब्दुलकलाम को परोसा और उनके साथ बैठ गए खाना खाने के लिए और जो उनकी wife थी वो पीछे से चुपके देख रही थी कि ये दोनों कैसे खाना खा रहे हैं और डॉक्टर अब्दुलकलाम ये सोचते हैं कि मुझे समझ नहीं आया कि वो ऐसा क्यों कर रही थी क्या उन्हें ये दिख रहा होगा कि हम दोनों कितने differently खाना खाते हैं या हमारा जो खाना खाने का तरीका है वो अलग है ये वो कहते हैं कि ये सारी चीजें अगर हमारा religion अलग होता है तो ये सारी चीजें भी different होती है तो वो ये कहते हैं कि जब मैं जा रहा था तो मेरी जो science teacher है उन्होंने observe किया कि मैं थोड़ा uncomfortable हूँ तो उन्होंने मुझे बोला देखो का लाम जब तुम system बदलने के लिए जाओगे तो ऐसी ही कुछ चीजों का तुमें सामना करना पड़ेगा confront करना पड़ेगा अब वो कहते हैं जब अगली बार उन्होंने मुझे dinner के लिए invite किया तो जो उनकी wife थी उन्होंने खुद उनको खाना serve किया तो इस तरीके से वो बताते हैं कि बचपन में ही उन्होंने बहुत सारी ऐसी instances देखे हैं बहुत सारी ऐसी experiences दिये हैं जिसको जाग कर जिनको समझ कर आज हम देखते हैं कि उन सब चीजों से उन्होंने सीखा है और वो इतने अच्छे scientist भी रह चुके और उसके साल साथ हमारी country के 11th president भी रह चुके जो किसी ने भी imagine नहीं किया था कि एक छोटा सा बच्चा एक छोटी से गाउं से जो आता है वो ऐसी चीज कर सकता है या वो इंडिया का president बन सकता है और ये उन्होंने करके दिखाया अब वो बताते हैं कि जब second world war खताम हुआ तो ऐसा लग रह था कि इंडिया को freedom मिल जाएगा from Britishers क्योंकि गांदे जी ने यही कहा था कि इंडिया को freedom बहुत जल्दी मिलने वाला है तो इन्होंने decide किया था कि वो अपनी father से permission लेंगे कि अब वो रमेश्वरम छोड़कर रामनात्पुरम जाएंगे पढ़ने के लिए तो वो उनसे permission मांगते हैं और उसके बाद जो उनकी father कुछ चीज़े या कुछ lines को quote करते हैं वो काफी जादा important है तो चलिए उनका मतलब समझते हैं तो ये कुछ important lines है जो उनकी father है वो उन्हें कहते हैं वो कहते हैं अबुल मुझे पता है कि अगर तुम्हे grow करना है तुम्हे develop करना है तो तुम्हे जाना ही पड़ेगा क्या कभी ऐसा होता है कि कोई जो सीगल है वो अपने nest में ही रहता है और वो उड़ना सीख जाए ऐसा तो possible नहीं है हर सीगल को या हर bird को अपना nest तो छोड़ना ही पड़ता है है ना तो यही lines है वो बोलते हैं अब्दुल कलाम को and then वो कहते हैं कि उन्होंने मेरी जो hesitant mother है यानि कि जो उनकी mother है उनको शायद कहीं न कहीं ऐसा लग रहा होगा कि यह जो मेरा बच्चा है मुझसे दूर चला जाएगा पढ़ने के लिए and जब उनके husband ने इस चीज़ को sense किया तो उन्होंने Khalil Gibran का एक बहुती famous आप कहसकते lines है poetry की उनको quote किया and यह उनकी जो poetry है your child या your children उसमें से ही जो lines है वो उन्होंने quote करी so यह lines का मतलब क्या है जैसे हम देख सकते हैं वो उनकी mother को बताते हैं कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं है हाँ यह बात बिलकुल ठीक है कि यह तुम्हारे through आये है लेकिन यह तो life की desire है यह तो life के ही बच्चे है and इसका मतलब यह नहीं हुआ कि अगर तुम्हें उन्हें birth दिया है तो यह बच्चे जो है वो तुम्हारे हो गए यह life के ही बच्चे है and तुम उन्हें प्यार कर सकती हो लेकिन तुम उन्हें अपने thoughts नहीं दे सकती तुम उन्हें सीखना या तुम अपने आपकी जो thinking है उन पे enforce नहीं कर सकती क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि उनके अपने thoughts, उनकी अपने ideas होते हैं तो यही चीजें हैं जो वो अपनी wife को बताते हैं या Dr. Abdul Kalam की जो mother है उनको जो उनके father है वो बताते हैं और यह काफी जादा जरूरी है समझने के लिए कि किस तरीके से Dr. APJ Abdul Kalam की जो family थी उनके लिए कितनी जादा supportive थी So much so that उनके father ने इस चीज़ को जरा भी नहीं सोचा एक बारी भी कि मेरे बच्चे को मुझसे दूर जाना पड़ेगा पढ़ने के लिए उन्होंने in fact उनको जैसे Abdul Kalam ने बताया materially के साथ-साथ emotionally भी support किया materialistic and emotional support जो था उनकी family ने उनको provide किया despite the fact उनके luxuries नहीं मिली लेकिन यह जो support उनकी family से उनने मिला इसी वज़े से हम उन्हें जानते हैं as a famous scientist and as president of India and यह जो story है छोटी सी जहां पर वो अपने childhood के बारे में बताते हैं यह chapter यहीं कतम होता है so इस chapter को तो हमने समझ ही लिया है and इसकी theme हम देखते हैं revolve करती है around Dr. A.P.J. Abdul Kalam किस तरीके के थे वो अपने बचपन में उनकी दोस्तों के बारे में मैंने आपको बताया and हमने देखा किस तरीके से बचपन में भी उन्होंने कुछ ऐसी जगाए थी जहां पर यह जो differences है of religion उनको experience किया लेकिन उनकी society and उनकी family काफी जादा supportive थी इसी लिए उन्होंने कभी मी mind में इस चीज़ को आने नहीं दिया कि उनके जो दोस्त है वो दूसरे religion से belong करते हैं यही सारी चीज़े हैं जिन्होंने उन्हें motivate किया and that is how we know him today इसमें से अब जो important question है वो भी यही आ सकते है specifically जो last lines है जो उनके father ने quote करी थी Khalil Gibran की वो जो lines है काफी जादा important है जिनका मतलब मैंने आपको बता दिया कि वो अपनी wife को समझा रहे थे कि किस तरीके से हम बच्चों पे अपनी जो thinking है उसको enforce नहीं कर सकते क्योंकि उनकी अपनी thinking होती है अपने ideas होते है and वो आते जरूर है through their mother लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो उनको belong करते है वो belong करते है life को वो life की desire है and अपनी life वो खुडशेप कर सकते है यह जो lines है यह काफी जादा important है and यही पूछी जाएंगी आपसे in your exam next question जो इसमें से आ सकता है वो यह होगा कि जब अपने science teacher के घर गए थे खाना खाने के लिए तो वहाँ उनका experience कैसा रहा तो आप बताओगे कि पहला experience उनका थोड़ा सा अजीब था क्योंकि being a Muslim child and going to an Orthodox Brahmin family जो उसकी wife थी जो उनकी science teacher की wife थी उन्होंने उन्हें accept नहीं किया था लेकिन जब वो second time पे गए तो उन्होंने देखा कि उनकी wife ने उन्हें खुद अपने हाथों से खाना serve किया and यह सारी चीज़े कैसी हुई यह आपको mention करनी है तो यही important questions है जो आ सकते हैं apart from this उनकी childhood का एक और incidence था जहाँ पे हम देखते उनकी teacher ने किस तरीके से बेदबाफ किया था discrimination करी थी and उन्होंने फिर उससे क्या सीखा यही सारी चीज़े हैं जो पूछी जा सकती है So that's all for this video इस वीडियो में हमने देखा आपका chapter my childhood हमने जाना कि उसमें वो क्या कहना चाह रहे है and हमने देखा यूनकी autobiography Wings of Fire से लिया गया है So now until the next video keep practicing, keep learning झाल झाल झाल